हेलो दोस्तों, welcome to Abbas mobile official. दोस्तों मेरे पास ये Redmi Note 5 Pro model number का सेट है और यहाँ पर जो प्रॉब्लम है वो माइक का प्रॉब्लम है। हमारा माइक वर्क नहीं कर रहा है। तो हम यहाँ पर सबसे पहले जो काम करने वाले हैं, सबसे पहले हम अपने इस माइक को चेंज करके देखेंगे। अगर हमारा चेंज करने के बाद प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो ठीक है, नहीं तो हमारा यहाँ पर जो इसका कनेक्शन आया हुआ है इस तरफ पे, ये देखिए यहाँ पर इसका कनेक्शन आया हुआ है माइक का, ठीक है। तो हम इसको यहाँ पर jumper भी करेंगे। सबसे पहले हम यहाँ पर इसको चेंज कर कर देख लेते हैं। तो चलिए हम यहाँ पर आपको बताते हैं किस तरीके से हम हमें इसे चेंज करना होगा। चलिए हम यहाँ पर इसको चेंज करते हैं। तो दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे भी प्रेस कर दें। चलिए हम यहाँ पर ग्लोअर मशीन से यहाँ पर इसको हीट करेंगे अच्छे तरीके से और इस माइक को यहाँ से रिमूव कर देंगे। फाइनली हमने यहाँ पर इसको रिमूव कर दिया है और ये देखिए यहाँ पर हमारा ये तीन पॉइंट वाला माइक हमारा जो है यहाँ पर लगाना है। उसके लिए हम एक नया सा माइक लेते हैं, ये ख़राब वाला, और ये हमारा नया माइक है। चलिए हम इसको यहाँ पर किस तरीके से पहले हम यहाँ पर सोल्ड कर लेंगे इसको भी अच्छे तरीके से। और आपको ध्यान रखना है इसका जो इसमें सुराख है, छेद है, इसमें पेस्ट नहीं जाना चाहिए, वरना आप माइक कितना भी अच्छा लगा लेते हो तो आपका माइक वर्क नहीं करेगा। इसलिए वहाँ पर भर जाता है पेस्ट और जिसकी वजह से हमारा आवाज़ नहीं पहुँच पाता है। सो हम यहाँ पर अच्छे तरीके से इसको सोल्ड कर चुके हैं और अब हम यहाँ पर फाइनली इसको हीट करेंगे। देखिए आपको भी इस तरीके से इसको हीट करना है और हीट करने के बाद देखिए मैं किस तरीके से यहाँ पर लगा रहा हूँ, आपको सेम उसी प्रोसेस को वर्क करना, उस उसी प्रोसेस को आपको भी करना है, ठीक है। अभी हम यहाँ पर इसको देखिए यहाँ पर हीट किया और हीट करने के बाद इसको लगाने की कोशिश की, पर ये अभी हमारा जल्दी से नॉर्मल हो गया, ठंडा हो गया। तो अभी हम एक बार यहाँ पर थोड़ा पेस्ट ज़्यादा कर लेते हैं, वो सॉरी यहाँ पर जो रांगा लगा हुआ है हम रांगा को ज़्यादा कर लेते हैं यहाँ पर, ताकि हमारा कुछ देर तक ये हीट रहे और हम इसको आसानी से उस पर लगा सकें। चलिए हम यहाँ पर इसको दोबारा से हीट करते हैं, अच्छी तरीके से इसको हीट कर लेंगे और इसका बोर्ड भी कुछ जब हीट हो जाएगा तब हम इसको यहाँ पर लगाएंगे और थोड़ा सा इसको पुश करेंगे, धक्का देंगे, दबाएंगे और अच्छी तरीके से हमारा लग जाएगा। तो अभी हम यहाँ पर थोड़ा पेस्ट लगा देते हैं और हमारा यहाँ पर जो प्रॉब्लम था वो माइक का ही प्रॉब्लम हमको लग रहा था, इसलिए हम यहाँ पर सबसे पहले माइक को चेंज करेंगे।
चलिए हम इसको अच्छे से हीट करके यहाँ पर हमने लगा दिया। फिर थोड़ा सा हमको ऊपर से इसको हीट करना है, बहुत ज़्यादा नहीं करना है वरना आपका माइक का जो पर्दा होता है वो फट जाएगा और आपका माइक वर्क नहीं करेगा। चलिए ठीक है, हमने यहाँ पर इसको इस तरीके से पुश करना है, दबाना है और फिर उसके बाद हमको थोड़ा सा हीट करना है, बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा हीट करना है। और फाइनली हमारा यहाँ पर ये प्रॉपर तरीके से लग चुका है माइक हमारा और हंड्रेड परसेंट ये वर्क भी करेगा। चलिए चलिए हम यहाँ पर इसको हटा लेते हैं और इसको टेस्ट करके देख लेते हैं। यहाँ पर इसको हम थोड़ा साफ भी कर देते हैं। तो हमारा माइक का प्रॉब्लम जो था वो हमने यहाँ पर सॉल्व कर दिया है, लाइन इसका ब्रेक नहीं था। तो फाइनली हम यहाँ पर इसको लगा लेते हैं। अगर आपको जानकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और प्यारा सा कमेंट भी ज़रूर करें।
अगर आप हमारे लेटेस्ट वीडियोस के बारे में जानना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।